Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आज हम एक ऐसी मिस्टेक पढ़ने वाले हैं जो अक्सर बच्चे करते हैं। बड़े ध्यान से देखिए, मैं सिचुएशन बोर्ड पे लिख रहा हूं पहले कहाँ मिस्टेक होती है, फिर देखेंगे क्या मिस्टेक है। ये देखिए, मान लीजिए मेरे पास है 2x² y plus 4pq divided by 4। मान लीजिए ये सिचुएशन है। होता क्या है, अक्सर स्टूडेंट्स इस 4 के साथ इस 4 को काट देते हैं। जो मिस्टेक करते हैं वो इस तरह की मिस्टेक कर देते हैं, तो इसको ध्यान रखना है। अगर बीच में ये प्लस है माइनस है, यानी कि ऊपर दो अलग अलग टर्म्स हैं, तो ऐसे नहीं काट सकते। करना क्या होगा, ऊपर वाली दोनों टर्म्स में से कांस्टेंट वैल्यू को कॉमन निकालिए। 2 और 4 का HCF निकाल लीजिए। 2 और 4 में से 2 कॉमन निकाला तो यहां पर x² y और आगे वाली टर्म क्या बनेगी 2pq। आप मल्टीप्लाई करके देखिए, 2 को x² y से करोगे 2x² y, 2 को 2pq से करोगे तो 4pq, और नीचे रखिए 4। अब इसको काट सकते हैं, अब कटिंग कर सकते हैं, लेकिन इंडिविजुअली नहीं काट सकते आप। और इसका फाइनल आंसर क्या बनेगा, x² y plus 2pq और नीचे रहेगा 2। देखो ये फाइनल आंसर है। अब यहां फिर गलती नहीं करनी, कहीं इस 2 से इस 2 को काट दो, वो भी गलत हो जाएगा, राइट। तो ये स्टेप में अक्सर देखा गया कि बच्चे करते हैं मिस्टेक। तो याद क्या रखना है, अगर डिनोमिनेटर की किसी वैल्यू के साथ आप ऊपर ऐसे काटना चाहते हैं तो पहले ऊपर वाली वैल्यूज में से कॉमन निकालिए। और मैं बताऊं ये कंफ्यूजन होती क्यों है, क्योंकि बच्चों ने कटिंग ऐसे सीखी होती है कि यहाँ प्लस की बजाय जब मल्टीप्लाई होता है ना, ये भी ध्यान से देखिएगा, मान लो यहाँ मल्टीप्लाई हो, ठीक है, अगर यहाँ मल्टीप्लाई है फिर काट सकते हो, क्योंकि ऊपर अगर मल्टीप्लाई का सिंबल है ना, फिर वो एक ही टर्म है, प्रोडक्ट करने के बाद सिंगल टर्म बनने वाली है। अगर वो बीच में प्लस माइनस है तब नहीं करना, यहां काट सकते हो, जब मल्टीप्लाई कर दिया तो 4 से 4 काट दो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका फाइनल आंसर बनेगा 2x² y PQ multiply करके। लेकिन ये पॉइंट याद रखिए, एडिशन सब्ट्रैक्शन के लिए रूल अलग है, मल्टीप्लिकेशन के लिए अलग है। I hope ये मिस्टेक अब बच्चे दोबारा नहीं करेंगे। और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.